हर बार परदे के पीछे अपने सरान या भूमिकान निभाने वाले मेकप आर्टिस्ट की प्रशन सा बहुत कम लोग करते हैं उनका योगदान टिलैमफोर्ड में कापे ले तारिफ होने के बावचुत उनका उनर दिखाने के लिए कोई मंच नहीं होता इसी को देखते हुए देश और शेहर में पहली बाद टैलेंट फैक्टरी की और से मेकप आर्टिस्ट के लिए रियालिटी शो का आयोचिन किया गया है इस संदर में उन्होंने पत्रकार परिशद में अधी चानकारी साजा की टैलेंट फैक्टरी एंटिटीन्मेंट की और से नाखपुर मेकप आर्टिस्ट के लिए नाखपुर का पहला टीवी रियालिटी शो ला रहा है जिसे सेंट्रल इंडिया उस बेस्ट मेकप आर्टिस्ट का नाम तिया गया है इसका प्रीमियर नाखपुर की चैनल BCN News पर होगा इस उलेकनिय रियालिटी शो का उद्धिश्य उन सभी भावक मेकप कलाकारों को एक सुनेरा अवसर प्रदान करना है जो मेकप की क्षेतर में एक मील का पत्थर तक भोचनी का लक्ष रखते है भारत भर की मेकप कलाकार इस रियालिटी शो में भाग ले सकते है और चार टीम लीडर प्रतिभागियों के सम्बंदित समुह का नित्रुत्व करेंगी प्रतिभागी तीन ग्रैंड फाइनल स्थानों में से एक हासिल करने के लिए प्रतिस्परधा करेंगी जैसे उसमें ग्रूमिंग बताया जाएगा मेकप अर्टिस्ट का जो परसनल डेलॉपमेंट है personality development वो भी दिखाया जाएंगा उसमें साथ ही में मेक अप हम लोगों के सारे शो होंगे जो episodes बनेंगे टीवी रियालिटी शो में तो ये सारे एक episode के माध्यम से टीवी पर दिखाया जाएंगा सभी प्रतिभागी शो की शिरुवात से ही कई चुनोतियों का मुकाबला करेंगे सभी के बीच सर्वश्रिष्ट मेक अप कलाकार को चुनने के लिए Elimination Round शामिल किये चाएंगे शो में मेक अप की प्रतियोगिता के साथ ही दर्शकों का भरपुर मनुरंजिन भी होगा नापुर ने इस टीवी रियालिटी शो को शिरुवाती डिपो की रूप में चुना है टीम सोशल मीडिया पर पोस्टर, वीडियो, ब्रोशर पोस्ट कर इसका प्रचार करती नज़र आई है विभिन निक्षेत्रों के जारिमाने लोग भी अपनी ओनलाइन उपस्तिती से शो का समर्तन और प्रचार करते रहे है देश भर से प्रसिद्ध मेकप आर्टिस्ट इसकार करम में समर्तकों की भूमिका निभा रहे है कैमर पोस्टन राजकुमार मोर के साथ दिशहटवार पीसियन न्यूस नाकपर